आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं Tata Steel स्टॉक के बारे में। जिस प्रकार इस स्टॉक के ट्रेंड काफ़ी अपट्रेंड लग रहे थे, उसके बाद अगेन देखेंगे तो इस स्टॉक में एक डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। इस समय पर्सनली मेरा व्यू है कि थोड़ा कॉशन बरतना चाहिए, क्योंकि जिस प्रकार से एक डाउन ट्रेंड फेक आउट आप कह सकते हैं निफ्टी के अंदर दिखा तो थोड़ा पेनफुल हो सकता है। लेकिन दो सेक्टर हैं जो पर्सनली मेरा बिलीव है कि ये आउट परफॉर्म करते हुए नेक्स्ट रैली में दिखेगा, वो मेटल सेक्टर है और दूसरा सेक्टर जो है वो IT sector है। जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं वो इस स्टॉक में 106 के नीचे के स्टॉप लॉस को स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे और जो इस स्टॉक में शॉर्ट हैं वो 116 के एसएल को लगा करके फॉर टारगेट ऑफ 106 और उसके नीचे 100 तक के लेवल्स ले सकते हैं। साथ में ही एक दूसरा स्टॉक है एपीएल अपोलो। इस स्टॉक में डिविडेंड की न्यूज़ ट्रेंड हुई है, जिसका जो फिक्स डेट है वो 5 सितंबर को रखा गया है। 5 सितंबर रिकॉर्ड डेट हो सकता है, यानी 3 सितंबर से पहले अगर आप बाइंग करते हैं तो फॉर एलिजिबल होंगे डिविडेंड के। और इसका जो पेमेंट पेड किया जाएगा वो 12 सितंबर के बाद पेड कर दिया जाएगा। और इस स्टॉक को टेक्निकली देखेंगे तो काफ़ी वन साइडेड अपट्रेंड में रहा है। अगर इसके रिटर्न को आप देखें तो आप पाएंगे कि टेक्निकली स्टॉक ने 10 ईयर में मोर देन 6000% तक का रिटर्न दिया, 2 ईयर रिटर्न भी 400%, और देखेंगे तो 6 मंथ, 3 मंथ, 1 मंथ टेक्निकली काफ़ी अपट्रेंडिंग में रहा। 1 मंथ का रिटर्न भी 20%, लेकिन 1 वीक में थोड़ा करेक्ट होते हुए दिखा। अगेन लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जहां मार्केट में इतनी डाउन ट्रेंड थी, वहां इस स्टॉक ने अराउंड 2% तक की तेजी दिखाई। तो डिविडेंड के पर्पज से तो मैं नहीं, लेकिन चार्ट को अगर टेक्निकली डिस्कस करें तो अभी भी इस स्टॉक में व्यू पॉजिटिव है। और एपीएल अपोलो को अगर देखें तो टेक्निकली स्टॉप लॉस इस स्टॉक में अराउंड 1010 के नीचे के स्टॉप लॉस को फॉलो कर सकते हैं फॉर टारगेट ऑफ।